ओम श्री परमात्मने नमः। ओम श्री परमात्मने नमः। नमस्कार मित्रों, मैं Dr. Sanjay Jain एक सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ और मेरठ में कार्यरत हूँ। मैं आज से, आज आपसे बात करने आया हूँ कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोविड नाइन्टीन ने पूरी दुनिया में तबाही मचाई हुई है, लाखों जानें जा चुकी हैं। इस कोविड नाइन्टीन ने भारत में एक और प्रश्न खड़ा कर दिया है, मुख्य रूप से आयुर्वेदिक फ्रेटर्निटी के मनों में, जो भारत के अंदर। और वो एक मूल प्रश्न ये है कि कोविड नाइन्टीन को लेकर भी और अन्यथा भी, क्या Ayurveda का वर्तमान समय में कोई उपयोग है या नहीं है, ये एक विज्ञान भी है या नहीं है। इस, इस विषय में मैं आपसे बात करने के लिए आज आया हूं और विषय है the role of Ayurveda and Allopathy in the modern time. धन्यवाद। ये मेरे आध्यात्मिक गुरुदेव हैं श्री ओजस्वी शर्मा जी महाराज, जो एक जीवन मुक्त संत थे और जिन्होंने 2018 में ही देह त्याग त्याग किया। ना तो ये कोई वैद्य थे, ना ही कोई डॉक्टर थे, परंतु फिर भी Ayurveda के प्रति इनका गहरा लगाव था और इनका विचार था कि इस देश की मुख्य चिकित्सा पद्धति Ayurveda होना चाहिए और इन्हीं की प्रेरणा से मैं आज आपके सामने ये प्रस्तुति दे रहा हूँ। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जिसने पूरी दुनिया में तबाही मचाई है, बहुत लाखों जानें जा चुकी हैं, पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी क्रैश होने की कगार पर आ गई है। लेकिन एक मुख्य बात जो है वो यही है कि इसने Ayurveda फ्रेटर्निटी के अंदर को हिला के रख दिया है। जिस तरीके से देश में Ayurveda को इस बीमारी के समय में इतना महत्व नहीं दिया जा रहा, तो ये प्रश्न उठना स्वाभाविक है कि Ayurveda का क्या रोल हो मेडिसिन के क्षेत्र में। इसने कंपेल कर दिया है हमें सोचने के लिए, इंट्रोस्पेक्शन के लिए और अपने आप को दोबारा।
एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन से मैं शुरू करना चाहता हूँ। पूरे एक मानव जीवन के पूरे को पूरे परिप्रेक्ष्य में रखते हुए कोविड नाइन्टीन तो चला जाएगा थोड़े दिनों में, स्वास्थ्य मिल जाएगा मानव जाति को, लेकिन प्रश्न यह है कि स्वास्थ्य मिलने के बाद क्या, आखिर ह्यूमन लाइफ का वास्तविक उद्देश्य है क्या? भारतीय संस्कृति ने बहुत ही स्पष्ट रूप से बताया है, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये चार पुरुषार्थ हैं जो प्राप्त करने हैं हर एक मानव को। धर्म का मतलब होता है कर्तव्य पालन, राइटियसनेस, तो क्या हम ये कर पाते हैं? अर्थ यानी कि धन कमाना, तो क्या हम धन मॉरल और लीगल मीन्स के अंदर ही कमाते हैं या भटक जाते हैं? काम यानी कामनाओं की पूर्ति, तो क्या हम केवल लीगल और मॉरल या शास्त्र विहित कामना ही पूरी करने की कोशिश करते हैं या इसके अलावा भी? और इन तीनों का जो उद्देश्य, अंतिम उद्देश्य है वो है मोक्ष की प्राप्ति या परम आनंद की प्राप्ति या पूर्ण सेटिस्फेक्शन कहें या सेल्फ रियलाइजेशन कहें, एक ही बात है। और यही अल्टीमेट एम है ह्यूमन लाइफ का। सारे दुखों की समाप्ति मानव जीवन की मोक्ष में ही होगी। और ये बाकी तीन बातें तो पूरे विश्व में किसी न किसी रूप में हैं, परंतु मोक्ष की जो बात है, ये सेल्फ रियलाइजेशन, ये केवल और केवल भारतीय संस्कृति में पूरे विश्व में है और कहीं नहीं है। और मजे की बात यह है कि Ayurveda का भी अल्टीमेट उद्देश्य मोक्ष की प्राप्ति है और योगा का भी अल्टीमेट उद्देश्य चारों पुरुषार्थों की प्राप्ति के लिए स्वास्थ्य जो है वो एक बेसिक रिक्वायरमेंट करने वाली मुख्य रूप से दो चिकित्सा पद्धतियों के बारे में मैं आज बात करूंगा, Ayurveda और Allopathy. एक, एक इनका हम compare, the utility of Ayurveda and allopathy in today's modern era. Allopathy एक पश्चिमी चिकित्सा विज्ञान है जिसको अब मॉडर्न मेडिकल साइंस भी कहा जाता है, जो पिछली लगभग एक शताब्दी से हमारे देश की मुख्य चिकित्सा पद्धति बन चुकी है। इसको साइंटिफिक एडवांस मेडिसिन कहा जाता है, एविडेंस बेस्ड कहा जाता है, जो कि क्लिनिकल ट्रायल्स किए जाते हैं। ये भी क्लेम किया गया कि जो संक्रामक रोग हैं इनके ऊपर Allopathy के माध्यम से पूरी तरह से विजय पाली गई है, खासतौर से एंटीबायोटिक और वैक्सीन्स के प्रयोग के द्वारा। और एक क्लेम ये भी किया गया कि मॉडर्न मेडिसिन के माध्यम से मानव जाति की औसत आयु 40 वर्ष से बढ़ाकर 70 ईयर कर दी गई है। Ayurveda है हमारी एंशिएंट इंडियन साइंस, केवल चिकित्सा विज्ञान नहीं वरन पूरे मानव जीवन का एक विज्ञान, एटर्नल साइंस, जो हमारे देश की हजारों सालों से मुख्य चिकित्सा पद्धति हुआ करता था, परंतु Allopathy के आने के साथ ही उसको हाशिए पे डाल दिया गया। यहाँ तक कहा जाने लगा कि ये तो अनसाइंटिफिक है, इसमें कोई एविडेंस बेस नहीं है, कोई क्लिनिकल ट्रायल्स नहीं होते हैं, और यहाँ तक भी कहा गया कि ये हार्मफुल है, नीम हकीम खतराए जान जैसे शब्दों से इसको नवाजा गया।
तो प्रश्न यह है कि फिर Ayurveda को क्यों चलते रहना चाहिए? नीट एग्जामिनेशन में एमबीबीएस में प्रवेश लेने के लिए छात्रों की भीड़ लगती है, परंतु बीएएमएस में मुश्किल है। बहुत कम छात्र ऐसे होंगे जो स्वेच्छा से Ayurveda में जाना चाहें, अन्यथा मजबूरी में आना होता है चूँकि एमबीबीएस में नंबर कम आए तो इसलिए Ayurveda में प्रवेश ले लिया। आज की तारीख में Ayurveda की कोई रेलेवेंस है या नहीं है? Modern मेडिसिन तो ये माना जाता है कि सब कुछ ठीक कर सकती है। हमारे Ayurveda प्रैक्टिशनर भी कोर्ट में केस लड़ रहे हैं कि उनको Modern मेडिसिन लिखने का अधिकार दिया जाए। गवर्नमेंट भी ये ट्राई कर रही है कि किसी तरीके से Ayurveda के स्टूडेंट्स को एक एमबीबीएस का ब्रिज कोर्स कराया जाए Allopathy का, ताकि वो किसी काबिल बन सके, जैसे उसके बिना तो वो कोई काबिल है ही नहीं। सरकार का 98 प्रतिशत जो हेल्थ बजट है वो Modern मेडिसिन के लिए ही रिजर्व है और दो परसेंट एलोकेशन है आयुष के लिए। की जरूरत क्या है? क्यों ना सारे Ayurveda कॉलेजेस को बंद करके उनको एलोपैथिक कॉलेजेस में कन्वर्ट कर दिया जाए। जो हमारे देश की Modern मेडिसिन की जो फ्रेटर्निटी है वो तो Ayurveda के बहुत खिलाफ है, अपने देश की ही चिकित्सा पद्धति के खिलाफ है। वो Ayurveda को कुछ भी नहीं समझते हैं। वो तो यहाँ तक कि Ayurveda Ayurveda के बच्चों को जो ब्रिज कोर्स कराने की बात हो रही है उसके भी सख्त खिलाफ है। इंटीग्रेशन होना चाहिए Ayurveda का और Modern मेडिसिन का, इस आइडिया के वो बिल्कुल खिलाफ है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन 2019 में एक कॉन्फ्रेंस होती है जिसमें चर्चा होती है ट्रेडिशनल मेडिसिन, कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन और इंटीग्रेटेड मेडिसिन के ऊपर। ये निकला, वो कहते हैं traditional and complementary medicine is an important and often underestimated health resource with many applications, specially in the prevention and management of lifestyle diseases and in meeting the health needs of aging population. आज पूरे विश्व में अनेक कंट्री ऐसे हैं जो जो यूनिवर्सल हेल्थ केयर कवरेज है उनके पॉपुलेशंस की, उसको उसमें उसको बढ़ाना चाह रहे हैं, लेकिन कॉस्ट बढ़ती चली जा रही है Modern मेडिसिन के ट्रीटमेंट में और कंट्रीज के बजट लिमिटेड हैं, तो ट्रेडिशनल मेडिसिन की रिक्वायरमेंट WHO का कहना है कि in an ideal world the traditional medicine would be an option offered by a well functioning health system which is, ध्यान दीजिएगा तीन बातों पे, पीपल सेंटर्ड यानी कि रोगी या मानवों के मान, मानव केंद्र में रहे हर बात के, दे शुड बी क्यूरेटिव यानी कि क्योर होना चाहिए बजाय कंट्रोल के, और तीसरा प्रिवेंटिव केयर।
WHO का कहना है कि traditional medicine stands out as a way of coping with the relentless rise of chronic non communicable diseases यानी कि जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज बढ़ती चली जा रही हैं, उसमें ट्रेडिशनल मेडिसिन की ज़रूरत है। इंटरेस्ट अब उसमें ग्रो कर रहा है पूरे। WHO के अनुसार पूरे वर्ल्ड की लगभग 70 टू 80 परसेंट पॉपुलेशन आज भी ट्रेडिशनल मेडिसिन पे ही डिपेंडेंट है। ये आश्चर्य की बात है, ऐसा लगता है जैसे Allopathy ही पूरे विश्व को संभाल रही है, परंतु ऐसा नहीं है। और पब्लिक इंटरेस्ट ट्रेडिशनल मेडिसिन में इसलिए ग्रो कर रहा है क्योंकि जो कन्वेंशनल मेडिसिन है, जो Allopathy है, उसमें एक तो सिंथेटिक ड्रग्स केमिकल्स होते हैं जिनके बहुत साइड इफेक्ट्स होते हैं, क्यूरेटिव ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, ट्रीटमेंट कॉस्ट बढ़ती चली जा रही है, उधर माइक्रोबियल रेजिस्टेंस पैदा हो गया है और नई नई बीमारियाँ जैसे अब कोरोना आ गया, ये पैदा होती चली जा रही है जिनके ऊपर तो इंटीग्रेटिव मेडिसिन की आवश्यकता महसूस हो रही है अब डब्ल्यू एच ओ के लेवल पे कि Modern मेडिसिन को और ट्रेडिशनल मेडिसिन को जैसे Ayurveda को मिला के चला जाए। चाइना ये पहले ही कर चुका है। अब ये आवश्यकता महसूस हो रही है कि जो Allopathy के स्टूडेंट्स हैं उनको Ayurveda का ब्रिज, ब्रिज कोर्स कराया जाए, यानी कि रिवर्स ब्रिज कोर्स। मेरा प्रश्न यह है कि अब डब्ल्यू एच ओ को ट्रेडिशनल मेडिसिन क्यों याद आ रही है? क्या Modern मेडिसिन में जो साइंटिफिक सिस्टम है उसमें प्रॉब्लम? कुछ प्रश्न है, क्या modern medical system people centred नहीं है? क्या ये क्यूरेटिव नहीं है? क्या ये क्रॉनिक डिजीजेस के लिए अच्छा नहीं है? क्या ये कम्युनिकेबल डिजीज को कंट्रोल करने में भी फेल हो रहा है? क्या ये प्रिवेंशन के लिए अच्छा नहीं है? क्या ये इकोनॉमिकली सस्टेनेबल नहीं है? और क्या ये वृद्ध लोगों के लिए अच्छा नहीं है? इन सब प्रश्नों का जवाब हमें खोजना है। Modern मेडिसिन लगभग एक शताब्दी से हमारी मुख्य चिकित्सा पद्धति बनी हुई है, तो उसके चलते आज देश में स्वास्थ्य की क्या स्थिति है, इसको हमें जानना चाहिए। दो प्रकार के रोग Modern मेडिसिन में माने जाते हैं, एक कम्युनिकेबल डिजीजेस और एक नॉन कम्युनिकेबल। कम्युनिकेबल जिनको संक्रामक रोग कहते हैं, जो ये माना जाता है कि वो जर्म्स के द्वारा होते हैं और एक से दूसरे में फैल सकते हैं, चाहे वो बैक्टीरियल हो चाहे वायरल हो, और उनका जो रूट होता है फैलने का वो वायु के माध्यम से हो सकता है, जल से हो सकता है, वेक्टर जैसे मच्छरों के माध्यम से हो सकता है, ब्लड के माध्यम से हो सकता है या डायरेक्ट कॉन्टेक्ट से हो सकता है, जैसे कि TB, malaria, cholera, AIDS, dengue, chikungunya, typhoid, viral hepatitis, Zika, Ebola, swine flu, respiratory tract के इन्फेक्शंस और नोजोकोमियल इन्फेक्शन जो कि हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शंस होते हैं। और अब तो आप देख ही रहे हैं एक कोविड नाइन्टीन, ये सब बढ़ते चले जा रहे हैं। दूसरी ओर नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस जिनको लाइफ स्टाइल या क्रॉनिक रोग भी कहते हैं, जैसे कि blood pressure, cholesterol, diabetes, heart disease, obesity, respiratory illness, thyroid, stroke, osteoporosis, arthritis, kidney failure, liver failure, hepatitis, cancer और मेंटल डिसऑर्डर्स। जानकर ये आश्चर्य होगा कि हमारे देश का डिजीज लोड, रोग भार बढ़ता चला जा रहा है बहुत तेजी से। हम दोनों ही रोगों के बारे में लगभग कम्युनिकेबल डिजीजेस हैं। We are losing fight, we are losing fight against tuberculosis despite having vaccines and antibiotics due to antibiotic resistance. Viral hepatitis A, B, C, D, E ये बढ़ते चले जा रहे हैं। H I V AIDS, malaria पहले से ही हैं। डायरिया और न्यूमोनिया से भी आज मौतें होती हैं। इसके अलावा एनुअल एपिडेमिक्स जो होते रहते हैं, जैसे डेंगू, चिकनगुनिया, स्वाइन फ्लू और अब कोरोना। नोजोकोमियल इन्फेक्शंस यानी कि हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शंस, ये बहुत बड़ी एक थ्रेट बनता चला जा रहा है अस्पतालों के अंदर, जिसका कोई आ, साधन नजर नहीं आ रहा। डब्ल्यू एच ओ ने 2019 में सितंबर में ये रिपोर्ट दी थी कि world is not ready for pandemic threat. अगर कुछ ऐसा होता है तो वर्ल्ड रेडी नहीं है, यानी कि कम्युनिकेबल डिजीज के अंदर हम तैयार नहीं हैं। और पता नहीं डब्ल्यू एच ओ को क्या मालूम था कि ऐसा, बिल्कुल वैसा ही हुआ, ये कोरोना आ गया दो महीने बाद ही। दूसरी ओर जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस हैं वो भी आसमान छू रही हैं। आज घर घर में blood pressure, cholesterol, diabetes, thyroid, heart problems बढ़ती चली जा रही हैं। एक बहुत आम बात हो गई है। डायबिटीज़ के मामले में तो इंडिया वर्ल्ड की कैपिटल बन चुका है और प्लानिंग कमीशन की रिपोर्ट है कि आने वाले कुछ सालों में ये सारी दवाइयाँ, एनसीडीज जो हैं, जो सारी रोग हैं एनसीडीज, ये कई कई गुना बढ़ जाएंगे। अधिक से अधिक लोगों को बीमार घोषित किया जा रहा है according to the parameters of the modern medical science, जैसे ब्लड प्रेशर के आधार पर, ब्लड शुगर के आधार पर, कोलेस्ट्रॉल के आधार पर अधिक से अधिक लोग बीमार होते जा रहे हैं। और इन पैरामीटर्स को कंट्रोल करने के लिए अधिक से अधिक लोग केमिकल दवाइयों पर निर्भर होते चले जा रहे हैं, जिनका कोई और बीमारी पे कोई कंट्रोल नहीं, केवल कंट्रोल है, कोई क्योर नहीं है। और पूरे जीवन इन दवाइयों को खाने की व्यवस्था के हार्मफुल साइड इफेक्ट होते हैं। ऐसा लगता है जैसे एक रोग का इलाज दूसरे रोग से किया जा रहा है। तो क्या यही तो कारण नहीं है रोग रोग भार बढ़? William Osler, father of modern medicine, ने एक बार कहा था कि चिकित्सक की पहली ड्यूटी यह है कि वो जनता को यह सिखाए कि दवाई नहीं खाएं, एलोपैथिक मेडिसिन स्पेशली। दवा के साइड इफेक्ट होते हैं, अनगिनत दवाएं हैं, बट मैं आपको कुछ मेन दवाएं बता रहा हूं जो जनरली बहुत जिनका ओवर यूज है और हर प्रेस्क्रिप्शन का वो पार्ट है। जैसे एंटीबायोटिक का डिजास्टर मैं आपको अभी आगे बताऊंगा। पेन किलर्स, Gastric problem, even gastric ulcer, bleeding, gastric bleeding, जिससे कई बार मौत भी हो जाती है, लीवर डैमेज, किडनी फेलियर का बड़े से बड़ा कारण है पेन किलर्स का ओवर यूज, हार्ट अटैक का बड़े से बड़ा कारण है। एंटासिड यानी कि एसिडिटी, उसके लिए तो बहुत बड़ी जनता एक गोली रोज खाने की आदी हो चुकी है, जैसे पेंटोसिड या और जो दवाएँ हैं एंटासिड के रूप में। और चूंकि ये एसिड सिक्रेशन को बिल्कुल लगभग ख़त्म कर देती हैं बॉडी में से, तो ना तो कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन हो पाता है, ना विटामिन का एब्जॉर्प्शन हो पाता है, और इसके फलस्वरूप osteoporosis, vitamin B twelve deficiency, kidney failure and rebound acidity. जब आप दवा छोड़ देते हैं तो दोबारा से रिबाउंड एसिडिटी होने लगती है। कोलेस्ट्रॉल कम करने की जो ड्रग्स हैं उनका, उनके साइड इफेक्ट हैं कि वो डायबिटीज़ को प्रेसिपिटेट करती हैं, ब्लड शुगर बढ़ा देती हैं, मसल वीकनेस, मेमोरी लॉस, यानी कि एक रोग आप ठीक कर रहे हैं दूसरा पैदा हो रहा है। एस्पिरिन जो हार्ट अटैक की इंसिडेंस को कम करने के लिए दी जाती है, उससे रिस्क ऑफ ब्लीडिंग बढ़ जाता है। अगर आपको एस्पिरिन खाते हुए चोट लग जाए तो खतरा हो सकता है कि ब्लीडिंग रुकेगी ही नहीं। इसी तरह से कैंसर की कीमोथेरेपी हम सब जानते हैं कितनी टॉक्सिक होती है। तो इस प्रकार अनेक दवाइयाँ और एक सब दवाइयों के बड़े खराब साइड। और क्या हो रहा है कि मानव के अंग फेल होने की जो स्पीड है वो अलार्मिंगली बढ़ती चली जा रही है। किडनी, लीवर ट्रांसप्लांट की आवश्यकता बढ़ती चली जा रही है। हार्ट स्टेंटिंग, बाईपास सर्जरी की आवश्यकता बढ़ती चली जा रही है। जॉइंट रिप्लेसमेंट, बैरियाट्रिक सर्जरी, वो भी यंगर एजेस में। और ऐसा माना जा रहा है कि जैसे ये सर्जरीज जो हैं, हाईटेक सर्जरीज जो हैं, ये समाधान है सारी समस्या का, जबकि वास्तव में तो ये केवल और केवल डिजास्टर मैनेजमेंट है। यानी कि कुछ अन्य कारणों से जो डिजास्टर्स होने शुरू हो गए मानव जाति में, जो डिजास्टर्स बहुत तेजी से बढ़ते चले जा रहे हैं, केवल उनको मैनेज, उनका मैनेजमेंट है जिसको बहुत बड़ी साइंस और वो माना जा रहा है। दूसरी ओर सरकार भी कोशिश ही कर रही है कि हर राज्य में कम से कम एक एम्स बन जाए, जिससे इन हाईटेक सर्जरीज की उपलब्धता बहुत बढ़ जाए और इन डिजास्टर्स मैनेज कर पाएँ। लेकिन इधर की तरफ ध्यान नहीं है कि ये आखिरी डिजास्टर इतना हो क्यों लगे, हो, होने क्यों लग गए हैं। और आर्थिक बर्बादी बहुत तेजी से हो रही है आधुनिक चिकित्सा विज्ञान के कारण। क्या आप जानते हैं कि भारत में लगभग पाँच करोड़ लोग हर साल इलाज की वजह से गरीबी रेखा के नीचे चले जाते हैं। घर बेचना पड़ता है लोगों को इलाज के लिए। उधर ये बात केवल भारत में नहीं है, पूरे विश्व में है। और अमेरिका की बात ये सामने है कि अमेरिका में जितने भी लोग अपना दिवाला निकालते हैं, उसके पीछे सेवेंटी परसेंट लोगों में जो कारण है वो आधुनिक चिकित्सा विज्ञान ही है। ये बहुत आश्चर्य की बात है। Health has become the greatest economic burden on the governments and the families equally throughout the world. बड़े से बड़ा आर्थिक बोझ है हेल्थ को लेकर।
तो हम किधर जा रहे हैं, स्वास्थ्य की ओर या बर्बादी की ओर? Modern मेडिसिन के इतने जादुई विकास के बाद तो मानव जाति को रोगों से मुक्त हो जाना चाहिए चाहिए था लगभग, परंतु हुआ तो ठीक इसके विपरीत, रोग तो बढ़ते चले जा रहे हैं। WHO ने 1977 में यह प्रॉमिस किया था हेल्थ फॉर ऑल बाय 2000, परंतु दिया क्या? सबके लिए गोलियां। और मानव जाति को मिला क्या? रोग मिले, hitech diagnostics, hitech treatments, hitech surgeries और आर्थिक बर्बादी। परंतु हेल्थ का क्या हुआ? एक, एक विरोध है Modern मेडिसिन के मैजिकल एडवांसमेंट के अंदर और हेल्थ ऑफ द नेशन के अंदर। जैसे दोनों में एक दूसरे से आगे निकलने की होड़ मची हुई है। जितना जितना Modern मेडिसिन का विकास हो रहा है उतना ही उतना रोग भार बढ़ता। हमें यह भी बताया गया कि भारत एक गरीब देश है और चूंकि चिकित्सा सुविधाएं यहाँ पर जन जन तक नीचे के लेवल तक नहीं पहुंची हुई हैं, इसलिए यहाँ पे स्वास्थ्य का बुरा हाल है। क्या स्थिति है, जो वर्ल्ड का रिचेस्ट कंट्री है, जो ह्यूमन हेल्थ के ऊपर ह्यूज अमाउंट खर्च करता है, भारत के मुकाबले एक हजार गुना कह सकते हैं। Modern मेडिसिन जहां पर पूरी शक्ति, पूरी सामर्थ्य के साथ, पूरे पेनिट्रेशन के साथ काम कर रही है, हेल्थ का हाल बुरा है, डिजीज बर्डन वहां भी बढ़ता ही चला जा रहा है। प्रश्न उठता है आखिर क्यों? यह प्रश्न उठाना वाजिब है कि क्या Modern मेडिसिन एक रियल हेल्थ साइंस है भी या नहीं? क्या ये मैनकाइंड के लिए अच्छी है भी या नहीं है? किताब छपी थी डेथ बाय मेडिसिन 2008 में। डॉक्टर्स एंड रिसर्चर्स ने मिलके अमेरिका का पूरा जो मेडिकल जर्नल्स हैं और सारा जो डेटा है वो कलेक्ट किया, तो उनकी जो फाइंडिंग्स थी दे वर कि today's medical system, that is modern medical system, it does more harm than good. ये नुकसान ज्यादा कर रहा है। आने वाला तथ्य सामने आया कि पूरी कि अमेरिका के अंदर जो डेथ का और इंजरी का जो लीडिंग कॉज है, नंबर वन कॉज आज की तारीख में, वो Modern मेडिसिन खुद है। ये तो बहुत ही बीएमजे में, ब्रिटिश मेडिकल जर्नल के अंदर 2016 में ये लेख छपा था कि मेडिकल एरर्स केवल जो मेडिकल जो केवल एरर्स हैं, जो गलती होती हैं, वो थर्ड लीडिंग कॉज है डेथ का इन।
प्रोफेसर बी एम हेगड़े बहुत रिनाउंड नेम है भारत के अंदर, जो एक सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और former vice chancellor Manipal university हैं। उन्होंने भी कहा कि the leading cause of death is modern medical treatment, conventional medicine is the leading cause of death. Chart है जिसमें बताया है कि मेडिसिन के द्वारा, खुद के द्वारा होने वाली death 0.8 million, heart disease के द्वारा 0.7 और कैंसर के द्वारा 0.6 मिलियन। ये 2001 का डेटा है। यानी कि जो चिकित्सा पद्धति चिकित्सा करने के लिए चली थी वो अपने आप में ही बड़े से बड़ा मृत्यु का कारण बन चुकी है। और इससे भी ज्यादा खतरनाक बात यह है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने आज तक भी डेथ के इस कॉज को एक्नॉलेज नहीं किया है, अपनी लिस्ट में शामिल नहीं किया है, क्योंकि अगर ऐसा कर लेंगे तो तूफान मच। Modern मेडिसिन से लोग मर रहे हैं। क्या कारण है? एक तो दवाइयों के साइड इफेक्ट, एडवर्स इफेक्ट्स, दूसरा ट्रीटमेंट की कॉम्प्लिकेशंस, तीसरा मेडिकल एरर्स, एंड चौथा है corruption, over treatment, unnecessary medications, unnecessary surgical procedures and unnecessary hospitalisations. ये क्यों किए जा रहे हैं आप जानते हैं। बहुत विकसित विज्ञान कहा जाता है Modern मेडिसिन, परंतु वास्तव में विकास हुआ तो किसका हुआ? डायग्नोस्टिक सेंटर्स का? हाँ, बहुत विकास हुआ, बड़ी बड़ी महान टेक्निक्स आ गई, M R I, PET scan, C T PET scan, दुनिया भर की चीजें आ चुकी हैं, बड़े बड़े सेंटर खुल चुके हैं। मेडिकल एंड सर्जिकल टेक्निक्स कमाल का विकास हुआ है, डॉक्टर्स बहुत विकास हुआ है, कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स पूरे विश्व को संभाले हुए हैं, बहुत विकास हुआ है। Private medical, medical colleges, yes, आज की तारीख में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से ज़्यादा प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं और मोटी मोटी फीस लेके बच्चों को पढ़ाया जा रहा है, बहुत विकास हुआ है। और multinational pharma companies and health industries, ये तो हमारे Modern मेडिसिन के मालिक बने हुए हैं। आज विश्व में बड़े से बड़ा उद्योग अगर कोई है तो वो फार्मा कंपनीज। मित्रों, जिस बात, एक बात के लिए इन सब चीजों का विकास हुआ वो था मानव का स्वास्थ्य, उसका क्या हुआ? तो एल्डस हक्सले जो एक बहुत बड़े फिलोसफर हैं वो कहते हैं कि आधुनिक चिकित्सा विज्ञान ने इतनी तरक्की कर ली है कि आज एक भी आदमी स्वस्थ मिलना मुश्किल हो गया है। क्या गलती हुई? What went wrong? आज मैं आपको बताता हूं Modern मेडिसिन के अंदर जो बड़ी से बड़ी ब्रेक थ्रू हुए या डिस्कवरीज हुई, वो चार बातें मुख्य रूप से हैं। एक germ theory, vaccines, antibiotics and clinical trials.
1860 में लुइस पास्चर ने जर्म थ्योरी दी कि संक्रामक रोगों का कारण जर्म्स होते हैं। उससे पहले Modern मेडिसिन में कुछ भी नहीं पता था। शुरू में तो ये मानते थे कि सुपरनैचुरल कॉज हैं और ट्रीटमेंट के तौर पे कुछ मैजिक, कुछ रिलीजन की बातें या कुछ विचक्राफ्ट जैसी चीज़ें ही प्रैक्टिस में हुआ करती थी। पहली बार 1860 में ये बात सामने आई, लेकिन इलाज के तौर पे तब भी कुछ नहीं था। फिर तभी वैक्सीन बनना शुरू हो गई। पहली वैक्सीन स्मॉल पॉक्स और रेबीज की थी, जो वायरल डिजीज के खिलाफ थी। ये भी केवल प्रिवेंशन के लिए थी, ट्रीटमेंट वायरल डिजीज का तब भी कोई नहीं था। तीसरी बात हुई एंटीबायोटिक्स। 1928 में पहली एंटीबायोटिक पेनिसिलिन अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब ने डिस्कवर की, जिसका सबसे ज़्यादा यूज़ 1945 में हुआ वर्ल्ड वॉर में। उसके बाद ऐसा हुआ जैसे Modern मेडिसिन हमेशा के लिए बदल गई। और फिर क्लिनिकल ट्रायल शुरू हुए, जिसके दम पर यह कहा गया कि ये एक साइंटिफिक मेडिसिन है। अब मैं आपको एक एक करके इनके बारे में बात बताऊंगा। आज की तारीख में जर्म थ्योरी वैलिड नहीं है। संस्थापक थे लुइस पास्चर साहब, उन्होंने ही अपने डेथ बेड पे ये कह दिया था, ये स्वीकार कर लिया था कि germ is nothing, the environment within is everything. Robert Koch, जिन्होंने जर्म्स और डिजीज के बीच में एक कॉन्क्रीट रिलेशनशिप एस्टैब्लिश किया था और ये बताया था कि रोगों का कारण जर्म्स होते हैं। तो इन्होंने अपने पोस्टुलेट्स दिए थे कुछ, जो आज की तारीख में सब गलत सिद्ध हो चुके हैं। इन्होंने ये कहा था कि जहां भी जर्म है वहां भी रोग होना चाहिए, परंतु ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम सब जानते हैं कि जर्म्स तो बहुत हैं, हर जगह हैं, लेकिन उनके संपर्क में आने वाले सारे मानव बीमार नहीं पड़ते हैं। जिनकी इम्यूनिटी कम होती है केवल वही बीमार पड़ते हैं। टीबी के कीटाणु लगभग आधी जनता में होंगे भारत के अंदर, लेकिन सबको टीबी नहीं होती है। तो ऐसा करके ये भी इनका गलत, जो father of pathology and social medicine कहे जाते हैं, उन्होंने ये कहा कि अगर मुझे एक जीवन और मिले तो मैं ये सिद्ध कर दूंगा कि जर्म रोग का कारण नहीं है, वरन रोग का परिणाम। ने भी आज की तारीख में ये मान लिया है कि जर्म अकेला ही संक्रामक रोगों का कारण नहीं है, वरन जर्म, एनवायरनमेंट एंड होस्ट, इन तीनों का आपस में इंटरेक्शन जो होता है उसमें भी होस्ट सबसे इंपॉर्टेंट है और जर्म सबसे कम इंपॉर्टेंट है। इंचिंग टुवर्ड्स Ayurveda, Ayurveda में भी होस्ट को सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है। तो फिर आई वैक्सीन्स। वैक्सीन्स की यूटिलिटी है, हम सबने देखा है, लेकिन मित्रों एक बहुत बहुत लिमिटेड यूटिलिटी है अगर आप पूरे परिप्रेक्ष्य में देखेंगे तो। ये एक artificially acquired germ specific immunity है किसी एक जर्म के खिलाफ। और आप जानते हैं कि इनन्यूमरेबल जर्म्स हैं और इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, फिर जर्म्स म्यूटेट कर जाते हैं, अपना चेंज, अपना स्ट्रेन चेंज कर लेते हैं, तो अगर कोई वैक्सीन बन भी चुकी है तो वो वैक्सीन बेकार हो जाती है।
हर वैक्सीन की एक टाइम लिमिट होती है, उसको रिपीट करना पड़ता है। कितनी बार लगाएँगे, कितनी वैक्सीन लगाएँगे, कितने लोगों को लगाएँगे, कितने जर्म्स के खिलाफ आप खिलाफ आप वैक्सीन बनाएँगे। आज की तारीख में अमेरिका में करीब करीब बच्चों को 35 वैक्सीन लगाना अनिवार्य है। स्मॉल पॉक्स और पोलियो का इरेडिकेशन हुआ, बहुत बड़ी बात है, बहुत ग्रेट अचीवमेंट है। परंतु आप जानते हैं पोलियो इरेडिकेट करने में कितने वर्ष लगे और कितने मिलियन बिलियन ट्रिलियन डॉलर्स खर्च हुए हैं, और आज भी हम पूरी तरह सफलता नहीं पा सके हैं। तो ठीक है, एक दो बीमारी हमने इरेडिकेट की, परंतु कितनी नहीं पैदा हो गई, क्या हम हर एक के लिए ऐसा कर पाएँगे? AIDS, Nipah, Ebola, Zika, swine flu, dengue और अब कोरोना आ गया है। क्या हम इसी तरीके से लड़ते रहेंगे और फेल होते रहेंगे? और जिन जिन रोगों को हम मानते थे कि वो इरेडिकेट हो चुके हैं, जैसे टेटनस, डिप्थीरिया, पर्ट्यूसिस, WHO ने बताया कि ये दोबारा से रीइमर्जेंस शुरू हो गया है इनका। और उधर टीबी है जिसकी वैक्सीन भी है और एंटीबायोटिक भी है, तब भी कंट्रोल नहीं हो रही है। तो जो Ayurveda कहता है कि एक अच्छा स्वास्थ्य बड़ी से बड़ी वैक्सीन है और हर रोग के खिलाफ, हर जर्म के खिलाफ, क्या ये बात ठीक नहीं? दूसरी ओर मर्क कंपनी जो वैक्सीन्स बनाती है, उसके एक रिप्रेजेंटेटिव ने ये कहा कि ये जो मैंडेटरी वैक्सीनेशन है कि 35 वैक्सीन लगाना अनिवार्य है, इसके पीछे पब्लिक हेल्थ का दृष्टिकोण नहीं है, वरन प्रॉफिट का दृष्टिकोण। फिर तीसरी बात आती है antibiotics, the greatest breakthrough in West. इससे बड़ी बात पूरे Modern मेडिसिन में शायद अब तक नहीं हुई है। पेनिसिलिन 1928 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने डिस्कवर की, which transformed the world of modern medical science. Penicillin was used widely in Second World War. The new drug laid down the foundation for advanced surgeries and it transformed the human health forever. के रिसर्चर्स ने ये कह दिया कि भाई Modern के इन्फेक्शियस डिजीज पर तो हमने विजय पा ली है, अब और बातों में रिसर्च की जाए जो लाइफस्टाइल डिजीजेस हैं। परंतु ये यूफोरिया बहुत ही शॉर्ट लिव्ड था। जो मैजिक बुलेट मानी गई थी या एंटीबायोटिक, उनका मैजिक बहुत जल्दी खत्म हो गया। टोटल एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस पैदा हो गया और ये बड़ी से बड़ी थ्रेट है Modern मेडिसिन को आज, क्योंकि इन्फेक्शियस डिजीज का इलाज करना मुश्किल हो चुका है और सर्जिकल सर्जरी करना भी मुश्किल हो जाएगा। ने 2014 में ये वार्निंग दी थी कि पोस्ट एंटीबायोटिक इरा आ चुका है।
में 2016 में एक मीटिंग हुई 193 कंट्रीज़ की, जिसमें उन्होंने ये स्वीकार किया कि the antibiotic resistance is our biggest global health threat, और उन्होंने उसके लिए 600 मिलियन पाउंड्स एलोकेट किए उसको उसको उससे लड़ने। यानी कि लगभग करीब आधी सेंचुरी में ही सब कुछ बदल गया। जहाँ से चले थे फिर वहीं पहुँच गए, और केवल वहीं नहीं पहुँच गए, पहले से स्थिति बग हुआ करता था वो अब सुपर बग बन चुका है, which is resistant to all available antibiotic armamentarium till date. Companies का इंटरेस्ट एंटीबायोटिक से बिल्कुल खत्म हो गया है, क्योंकि उसमें उनको प्रॉफिटेबिलिटी नजर नहीं आती है, वो तो प्रॉफिट के लिए काम करते हैं। उन्होंने अपना सारा फोकस शिफ्ट कर लिया है अब लाइफ स्टाइल डिजीज के अंदर, क्योंकि वहाँ पे दवाइयाँ पूरे जीवन खाई जाती हैं और प्रॉफिट बहुत। केवल एंटीबायोटिक्स ने काम करना बंद कर दिया, रेजिस्टेंस हो गया, ये एक अलग बात है। इसके अलावा एक और बात सामने आई कि एंटीबायोटिक का यूज प्रिंसिपली गलत है and it is it has proved to be catastrophic for the human health. तो प्रश्न ये है कि एंटीबायोटिक जर्म्स को मारती तो हैं, परंतु क्या ये सही तरीका था इन्फेक्शियस डिजीज से लड़ने का? Stuart B Levy, professor of molecular biology, उन्होंने अपना निष्कर्ष निकाल के ये कहा कि एंटीबायोटिक एरा की शुरुआत बैक्टीरिया के अगेंस्ट युद्ध से शुरू हुई थी, परंतु उन्होंने कहा कि ये युद्ध इन प्रिंसिपल गलत था, इस युद्ध को हम कभी जीत नहीं सकते, हम उस माइक्रोबियल वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते जिसमें हम खुद ही इवॉल्व होते हैं, और हमें अपने माइक्रोबायोडेटा एंड माइक्रोबायोम की केयर करनी ही पड़ेगी। बायोडेटा एंड माइक्रोबियोम, हमारे शरीर में ट्रिलियंस ऑफ कीटाणु हैं, बैक्टीरिया हैं, जिनको, जिनके समूह को हम माइक्रोबायोटा कहते हैं। मुख्य रूप से तो ये आंतों में पाए जाते हैं, लेकिन पूरे शरीर में जैसे स्किन पे सब जगह होते हैं ये। और इनका जो नंबर है ये हमारी खुद की सेल से करीब करीब हंड्रेड टाइम्स है, सॉरी करीब करीब टेन टाइम्स है। और इन माइक्रोबायोटा का जो जेनेटिक मटेरियल है, जिसको कि जीनोम कहा जाता है, एक हमारा अपना खुद का जीनोम है और एक इन इस माइक्रोबायोटा का जीनोम है। इसका नंबर भी हमारे खुद के जीन से हंड्रेड टाइम्स है। यानी कि ऐसा लगता है कि हम तो वास्तव में हम नहीं हैं, वरन बैक्टीरिया का समूह है। तो जो हमारा सेकंड जीनोम है वो ही हम वास्तव में हैं।
आज मॉलिक्यूलर ओमिक स्टडीज़ जैसे genomic, proteomic, transcriptomic and metabolomic studies होती हैं, उससे ये पता चला है कि लगभग हमारे शरीर में 2000 स्पीसीज और पता चलती जा रही हैं, लेकिन अब तक 2000 स्पीसीज मालूम पड़ चुकी हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा ये पता चल रहा है कि इनकी हमारे शरीर के लिए कितनी इंपॉर्टेंस है, हमारी हेल्थ के लिए, हमारे जीवन के लिए। और इसी के कारण हमें सुपर ऑर्गेनिज्म कहा जाता है, क्योंकि हमारे पास दो जीनोम है, एक हमारा खुद का और एक इन बैक्टीरिया। इस माइक्रोबायोम के फंक्शन इतने इंपॉर्टेंट हैं कि इसको अब फॉरगॉटन ऑर्गन कहा जा रहा है, इसको हमारा सेकंड ब्रेन कहा जा रहा है, जहां से सारी एक्टिविटी गवर्न होती है। गट और ब्रेन का एक पाथवे पता चला है। सोच तो ये थी कि ब्रेन सब कुछ गवर्न करता है, परंतु ऐसा लगता है जैसे सारा गवर्न ये माइक्रोबायोम करता है पेट से। ये डाइजेशन में हेल्प करता है, इम्यून सिस्टम को डेवलपमेंट में सबसे बड़ी हेल्प इस, इससे ही होती है। ये हमारी अपनी आर्मी है इन्फेक्शन से लड़ने के लिए, जो बाहर के ऑर्गेनिज्म हम पे अटैक करते हैं उनसे लड़ने के लिए बड़ी से बड़ी आर्मी यही है हमारे पास। बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन्स और फैटी एसिड्स का सिंथेसिस इस माइक्रोबायोम के द्वारा ही होता है। बहुत सारे मेटाबॉलिक फंक्शंस के लिए हम डिपेंडेंट हैं इस माइक्रोबायोम के ऊपर। हमारा बिहेवियरल डेवलपमेंट इसके ऊपर डिपेंडेंट है। इतना इंपॉर्टेंट बायोटिक्स हमारे इस माइक्रोबायोम को डैमेज करती हैं और हमारी हेल्थ को कई तरीके से नुकसान पहुंचाती हैं। हमारी इम्यूनिटी कंप्रोमाइज हो जाती है, हम इन्फेक्शंस के लिए मोर ससेप्टेबल हो जाते हैं, हमारा मेटाबॉलिज्म सारा खराब हो जाता है और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस तो पैदा होती है। जितनी भी एंटीबायोटिक्स हैं सारे सिस्टम्स को कहीं ना कहीं ना कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचाती हैं, चाहे वो किडनी फेलियर हो, चाहे वो लीवर पे असर हो उनका, चाहे गट पे असर हो। मैं आपको मुख्य मुख्य कुछ साइड इफेक्ट बताता हूँ। Antibiotic associated diarrhoea is very very common और कभी-कभी ये इतना अनकंट्रोलेबल होता है कि फेटल भी हो जाता है। सेकेंडरी इन्फेक्शंस, चूंकि हमारी इम्यूनिटी कम हो जाती है तो हम प्रोन हो जाते हैं सेकेंडरी इन्फेक्शंस के लिए। Atopic, inflammatory and auto immune disorders जैसे asthma, allergies, rheumatoid arthritis, cancers, ये सब बढ़ते चले जा रहे हैं चूंकि एंटीबायोटिक का बहुत मिसयूज हो रहा है और इसका सीधा संबंध एंटीबायोटिक यूज से है। मोटापा, इसीलिए फार्म एनिमल्स को एंटीबायोटिक खिलाई जाती हैं जिससे कि उनका वेट बढ़ जाए और प्रॉफिट ज़्यादा हो। और इसीलिए आजकल जो यंग जनरेशन है, जो बच्चे हैं, उनमें ओबेसिटी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, जो कि बहुत फ्रीक्वेंटली एंटीबायोटिक का यूज़ बच्चों में भी किया जाता है। फिर मेटाबॉलिक सिंड्रोम, जिसके कारण हृदय रोग, फैटी लीवर जो बहुत कॉमन होता जा रहा है, type two and type one diabetes का सीधा लिंक निकल के आ रहा है एंटीबायोटिक यूज के साथ में, यानी कि डायबिटीज जो बढ़ रही है उसके पीछे भी एंटीबायोटिक। लाइफ सेवर्स हैं या किलर। बहुत बड़े वैज्ञानिक हुए मार्टिन ब्लेजर, जिन्होंने माइक जो डायरेक्टर है ह्यूमन माइक्रोबियोम प्रोग्राम के अमेरिका के अंदर, उन्होंने ये कहा कि क्या कभी किसी हेल्थ प्रोफेशनल ने आपको ये बताया है कि अगर आप एंटीबायोटिक खाते हैं तो आप इन्फेक्शन के लिए और प्रोन हो जाते हैं।
Antibiotic resistance is only the tip of the iceberg. The real problem is antibiotic itself, जिसके बारे में कोई बात नहीं कर रहा है, क्योंकि कोई सब्सटीट्यूट नहीं है Modern मेडिसिन के पास। बात यह है कि भारत आज पूरे विश्व में सबसे बड़ा कंज्यूमर है एंटीबायोटिक्स का। सोचिए, हमारे यहाँ मेडिसिन ने भी एक यू टर्न लिया है। पहले बैक्टीरिया को मार के रोगों का इलाज किया जाता था, आज उन बैक्टीरियाओं को दोबारा जिंदा करने के लिए दवाइयों का प्रयोग किया जा रहा है, जैसे प्रोबायोटिक्स जरूरी हो गए हैं आजकल, जिससे कि जो हमारा माइक्रोबायोटा एंटीबायोटिक के यूज से खत्म हो गया है उसको दोबारा से जीवित किया जाए। शिट कैप्सूल्स बना के खिलाए जा रहे हैं, पॉटी के capsules, can you imagine. Faecal transplant हो रहे हैं, यानी कि स्वस्थ व्यक्ति की जो पॉटी है उसको ट्रांसप्लांट किया जा रहा है रोगी व्यक्ति के अंदर रोगों से लड़ने के लिए, और इसका सक्सेसफुल कई बीमारियों का इलाज भी हुआ, जैसे कि अल्सरेटिव कोलाइटिस, क्रॉन्स डिजीज वगैरह। पहले ये माना जाता था कि एंटीबायोटिक का कोर्स कंप्लीट करना जरूरी है वरना रेजिस्टेंस हो जाएगा। आज ये कहा जा रहा है कि कोर्स कंप्लीट करने से रेजिस्टेंस हो जाएगा, उल्टा हो रहा है। 2016 में डब्ल्यू एच ओ को गाइडलाइंस इशू करनी पड़ी। आप जानते हैं कि जितनी भी सर्जरीज होती हैं उनके अंदर एंटीबायोटिक प्रोफाइलेक्सिस जरूरी होता है, अदरवाइज इन्फेक्शन हो जाता है। किसी भी सर्जरी के बाद आमतौर पर 10-10, 15-15 दिन एंटीबायोटिक खिलाई जाती हैं। तो डब्ल्यू एच ओ ने यह कहा कि ये गलत है, अगर आप एंटीबायोटिक एक हद से ज़्यादा यूज़ करोगे तो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस बढ़ता चला जा रहा है। दूसरा, उन्होंने ये बताया कि आप अगर एंटीबायोटिक ज़्यादा यूज़ करोगे तो पोस्ट ऑपरेटिव इन्फेक्शन कम होने के बजाय और बढ़ जाएगा। और तीसरी बात कि एंटीबायोटिक आपके माइक्रोबियोम को नष्ट करती हैं, इसलिए एंटीबायोटिक का प्रयोग कम से कम करना है। और उन्होंने ये बताया कि एंटीबायोटिक का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा या तो सिंगल शॉट या मैक्सिमम 24 आवर्स किसी भी सर्जरी में यूज़ करें। लेकिन बड़े आश्चर्य की बात है कि भारत के अंदर नीचे से लेकर और बड़े से बड़े कॉरपोरेट अस्पतालों के अंदर आज भी सर्जरी के बाद 10-10 दिन तक एंटीबायोटिक खिलाई जाती हैं। जो लोग अपने आप को बड़े से बड़ा वैज्ञानिक कहते हैं, कहाँ गई साइंस अब? साइंस की बात तो फॉलो ही नहीं हो रही है, अगर उसको साइंस माना भी जाए तो। और एक बात कि डब्ल्यू एच ओ ने प्रयोग को, एंटीबायोटिक के प्रयोग को कम करने की वार्निंग दी है। जब ये खतरनाक है तो कायदे से तो इसका प्रयोग बंद हो जाना चाहिए, लेकिन बैन नहीं कर सकते क्योंकि कोई ऑप्शन नहीं है कोई और इसके अलावा। और एक मजे की बात है, इसकी भी केवल वार्निंग देके छोड़ दिया है, केवल एक गाइडलाइन निकाल दी और अपने कर्तव्य की इतिश्री कर ली। कोई कैंपेन नहीं चलाया कि एंटीबायोटिक का प्रयोग कम होना ही चाहिए। जैसे पोलियो का कैंपेन चलाया और पोलियो इरेडिकेट कर दिया, तो एंटीबायोटिक का कैंपेन क्यों नहीं चलाया जा रहा है जब, जब ये एंटीबायोटिक मानव जाति के स्वास्थ्य को इतना नुकसान पहुंचा रही है? ये एक प्रश्न की सोचने की बात है, क्यों?
तो क्या एंटीबायोटिक वास्तव में इंडिस्पेंसेबल है? क्या इन्फेक्शंस, बुखार पहले ट्रीट नहीं होते थे एंटीबायोटिक से पहले? क्या एंटीबायोटिक से पहले सर्जरीज नहीं हुआ करती थी? भारत में इतने युद्ध लड़े गए, रामायण हो, महाभारत काल हो, या उसके बाद भी न जाने कितने युद्ध हुए, तो क्या एंटीबायोटिक होने से पहले के डिस्कवरी से पहले क्या जख्म नहीं भरते थे? क्या एक तलवार का घाव लगते ही लोग मर जाया करते थे? महान ऋषि चरक और सुश्रुत के टाइम में तो एंटीबायोटिक नहीं थी, तो तब क्या इलाज नहीं होते थे? मेरा सौभाग्य रहा, आनंद अस्पताल में हमने एक ऑपरेशन कराया। 83 इयर्स के बुजुर्ग थे जिनको 240 ग्राम्स का प्रोस्टेट था और उनको पेशाब का बंद लग चुका था, सर्जरी होनी ज़रूरी थी। उनको एंटीबायोटिक से कुछ प्रॉब्लम्स थी, मजबूरन हमें रास्ता निकाला और आयुर्वेदिक दवाओं की मदद से बिना कोई एंटीबायोटिक यूज़ किए ये चार घंटे की लगभग सर्जरी हुई। जो मेरे मित्र हैं डॉक्टर सुभाष यादव, यूरो सर्जन, उन्होंने ये सर्जरी की। और ताज्जुब की बात ये रही कि सर्जन का भी कहना ये था कि रिकवरी बहुत अच्छी हुई, पहले से फास्ट हुई। और ये इस इस ऑपरेशन की चर्चा पूरे विश्व में हुई, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, journal of Ayurveda and integrative medicine के अंदर। ये बताते हुए कि जो रोगी थे वो और कोई नहीं, मेरे परम पूज्य श्री गुरुदेव ही थे। और मैंने बताया कि उनका Ayurveda के प्रति बहुत रुझान था और इसलिए ये एक्सपेरिमेंट उन्होंने अपने शरीर पे ही करके दिखाया कि बिना एंटीबायोटिक के आयुर्वेदिक दवाओं से भी सर्जरी की जा सकती है। उनसे प्रेरणा लेकर फिर मैंने अपने क्षेत्र में काम शुरू किया और मैं आप, मुझे बड़ी खुशी है बताते हुए कि आज मैं अपनी लगभग सेवेंटी एटी नाइन्टी परसेंट सर्जरी बिना एंटीबायोटिक के करता हूँ, या बहुत सिंगल शॉट एंटीबायोटिक अधिक से अधिक जो बहुत मेजर केसेस हैं अगर तो कोई, तो मेरी प्रैक्टिस के अंदर 90 परसेंट एंटीबायोटिक का प्रयोग खत्म हो चुका है और आयुर्वेदिक दवाओं का प्रयोग मैं कर रहा हूँ। उसमें मुख्य रूप से जयमंगल रस है, संशमनी वटी, आरोग्यवर्धिनी वटी, गंधक रसायन वटी, इन दवाइयों आदि के माध्यम से मैं सक्सेसफुली बिना एंटीबायोटिक के ऑपरेशन कर पा रहा हूँ। जो मैंने ऑपरेशन किए हुए हैं ट्रॉमा के अंदर fracture, cemented modular bipolar hemi replacement arthroplasty without any antibiotic with the help of these medicine only. और मित्रों, औरों पे तो प्रयोग करना आसान होता है, परंतु मुझे ये सौभाग्य भी मिला, मेरा खुद का ऑपरेशन हुआ, लेप्रोस्कोपिक कोलेसिस्टेक्टमी हुई, गॉल ब्लैडर निकाला गया। मैंने अपने सर्जन से ये प्रार्थना की कि आप मेरे अंदर एंटीबायोटिक का यूज़ मत करिएगा, मैं Allopathy आयुर्वेदिक दवाओं से अपने को ठीक कर लूँगा। मैंने ऐसा ही किया और मेरा धन्यवाद है, उन्होंने मेरी बात मान ली और मैं बिल्कुल ठीक हुआ, मेरी रिकवरी भी बहुत अच्छी हुई।
तो एक प्रश्न चिन्ह उठना बहुत स्वाभाविक है कि Modern मेडिसिन का जो ये प्रिंसिपल है कि जितने भी ये संक्रामक रोग कहे जाते हैं, जर्म से होने वाले रोग कहे जाते हैं, क्या इनका इलाज एंटी माइक्रोबियल और वैक्सीन के अलावा कुछ और नहीं हो सकता? इसके ऊपर प्रश्न चिन्ह लगना आज लाजमी है। आज भी कोरोना की वैक्सीन खोजी जा रही है, एंटीवायरल ट्राई किए जा रहे हैं, लेकिन कोई नतीजा अभी नहीं है। बहुत इंपॉर्टेंट क्लिनिकल ट्रायल्स, ये एविडेंस बेस है Modern मेडिसिन का, जिसके दम पर Modern मेडिसिन ने ये कहा कि हम तो साइंटिफिक हैं। आज मैं आपको इनकी हकीकत और इसका इतिहास। Modern मेडिसिन की जब शुरुआत हुई तो पूरा अंधकार, पूरा ज्ञान था चिकित्सा के क्षेत्र में, कुछ नहीं पता था। जैसे भारत में जब जीवन की शुरुआत हुई तो शाश्वत Ayurveda, वेदों की तरह एक पांचवा वेद शुरू से ही उपलब्ध था मानव जाति को। सारी, सारे पूरा एक विज्ञान के तौर पे मेडिसिन का, सर्जरी का, सारी दवाइयां, उनके, उनके इफेक्ट्स, उनके इंडिकेशन, सब कुछ मौजूद था। परंतु वेस्ट में ऐसा नहीं था। वेस्ट में तो हिट एंड ट्रायल से चीजें डेवलप हुई हैं। उन्होंने जीरो से शुरू किया, उनको रोगों के बारे में, इलाज के बारे में कुछ नहीं पता था। रोगों को सुपर नेचुरल ओरिजिन का समझा जाता था, मैजिक, रिलीजन, विचक्राफ्ट वर्दी ट्रीटमेंट। बीसवीं शताब्दी के शुरुआत तक भी कुछ सिरप्स, एलेक्सिर्स, कुछ पिल्स, जिनके अंदर मुख्य रूप से अल्कोहल और अक्सर ओपियम, मॉर्फिन एंड कोकेन वगैरह हुआ करते थे, और सारे रोगों के इलाज के लिए उनको बताया जाता था कि इससे सब कुछ ठीक हो जाएगा। पेटेंट्स का शुरू से ही था वेस्टर्न मेडिसिन के अंदर। ये सब जो दवाइयां थी किसी न किसी कंपनी की होती थी और वो उसको पेटेंट रखते थे। ये भी बताना जरूरी नहीं होता था कि इनके अंदर क्या इंग्रेडिएंट्स हैं, बस उद्देश्य था पैसा कमाना। ना एफिकेसी पता होती थी, ना सेफ्टी पता होती थी। लोग मरते थे, रोग से भी मरते थे और इन दवाइयों के दुष्प्रभाव से भी मरते थे। बहुत there was a human cry against these formulations, लेकिन कोई मैकेनिज्म नहीं था कि कैसे इनकी सेफ्टी एफिकेसी चेक की जाए, पता कुछ था ही नहीं, कोई कानून भी नहीं था। फिर बहुत ह्यूमन क्राई के बाद जब और कुछ एक्सीडेंट्स घटे तो 1906 में पहली बार एफडीए एग्जिस्टेंस में आया। एफडीए बनाया गया, Food and Drug Administration of America of America. धीरे धीरे कई विकास हुए उसके अंदर भी, बहुत ग्रेजुअली प्रोग्रेस हुई। फिर धीरे धीरे ये हुआ कि कंटेंट्स बताना जरूरी है, सेफ्टी बताना जरूरी है और एफिकेसी बताना भी जरूरी है। तो क्लिनिकल ट्रायल की शुरुआत की गई कि मार्केट में आने से पहले कुछ मानवों मानवों पर पहले वो दवा का प्रयोग किया जाए कि वो कोई काम भी करती है कि नहीं और सेफ है कि नहीं।
एक्सीडेंट्स और ट्रेजेडीज होती रही, मानव मरते रहे, जिनमें ट्रायल किया गया उनमें भी एक्सीडेंट्स हुए। उसके बाद ये प्रक्रिया चलती रही। पहले ये हुआ सेफ्टी बताना ज़रूरी है, फिर ये हुआ कि एफिकेसी बताना भी ज़रूरी है। फिर ये बात आई कि मानवों में प्रयोग करने के बजाय पहले जानवरों में प्रयोग किया जाए, जिससे कि ह्यूमंस को बचाया जा सके। तो जानवरों का प्रयोग शुरू हुआ। ट्रेजिडीज फिर भी होती रही। जो दवाएँ अप्रूव होकर मार्केट में आई, उनमें से कई ऐसी निकली जिन्होंने बहुत तबाही मचाई, उनको वापस करना पड़ा। तो फिर एक नई बात आई कि पोस्ट मार्केटिंग स्टडी भी होनी चाहिए, बाजार में आने के बाद फिर चेक करो दवाई को। फिर क्लिनिकल ट्रायल की एक्यूरेसी बढ़ाने के लिए डबल ब्लाइंडिंग, रैंडमाइजेशन, प्लेसिबो का इस्तेमाल शुरू हुआ। तो मित्रों, क्लिनिकल ट्रायल की एक प्रक्रिया जो है ये बहुत लंबे प्रोसीजर से गुजर के आज इस रूप में भी सामने है, जिसको आज ये कहा जाता है कि आज ये काफ़ी सेफ है, परंतु इसके लिए मानव जाति ने बहुत बड़ी प्राइस पे की है। Modern मेडिसिन की जो हिस्ट्री है that is full of tragedies during clinical trials. आप कभी गूगल पे सर्च करें तो आपको पता चलेगा कितने लोगों की जानें गई हैं और आज भी जाने जा रही हैं। और एक क्रुएलिटी ये भी है कि कुछ हमने ह्यूमंस की जान बचा भी ली हो, परंतु जानवरों के ऊपर तो बहुत क्रुएलिटी है, यानी कितने जानवर मौत के मौत को प्राप्त होते हैं इस क्लिनिकल ट्रायल्स की वजह से। कारण क्या है? Modern मेडिसिन को दवाओं के बारे में कुछ पता नहीं था और जो जिन चीज़ों को वो दवा के रूप में इस्तेमाल करते आए वो सिंथेटिक केमिकल्स हैं सब, जिनके बड़े अनप्रेडिक्टेबल रिजल्ट्स होते हैं, इफेक्ट्स होते हैं ह्यूमन बॉडीज के अंदर। तो ऐसी चीज़ों को जब दवा के रूप में प्रयोग करेंगे तो क्लिनिकल ट्रायल तो बहुत ज़रूरी है ही है, उसको तो करना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं करेंगे तो डिजास्टर हो जाएगा Modern मेडिसिन के अंदर। और इतना सब कुछ करने के बाद भी आज भी Modern मेडिसिन में एक भी दवा ऐसी नहीं बन पाई है जिसका कोई भी हानिकारक साइड इफेक्ट ना हो। बस इतना ही देखा जाता है कि भाई कम से कम साइड इफेक्ट हो, बहुत बड़ा नुकसान ना हो। तो क्लिनिकल ट्रायल Modern मेडिसिन के लिए एक कंपलसरी रिक्वायरमेंट है, इसके बिना डिजास्टर हो जाएगा, क्योंकि डेंजरस केमिकल्स यूज किए जाते हैं Modern मेडिसिन के अंदर। परंतु दुख की बात यह है कि यही प्रिंसिपल Ayurveda के ऊपर थोप दिया गया। या तो अज्ञान कहें इसको या चालाकी कहें, ये आप।
के अंदर हजारों साल पहले के स्क्रिप्चर्स लिखे हुए हैं, संहिता मौजूद हैं, जिनमें दवाइयों का पूरा डिटेल में वर्णन है, सेफ्टी के बारे में, एफिकेसी के बारे में। Ayurveda की दवाएं तो इतनी सेफ हैं कि Ayurveda तो उस दवा को दवाई नहीं मानता जिसका कोई हानिकारक साइड इफेक्ट हो। इतना सब होते हुए भी Modern मेडिसिन Ayurveda का मजाक उड़ाता रहा, Ayurveda को ताने मारता रहा कि तुम्हारे पास क्लिनिकल ट्रायल नहीं है, तुमने क्लिनिकल ट्रायल नहीं किए हैं, और ये सब किया गया विज्ञान के नाम पर। और मजे की बात यह है कि जिस विज्ञान के नाम पर यह किया गया, आज की तारीख में Modern मेडिसिन को ये रियलाइज करना पड़ा कि क्लिनिकल ट्रायल अपने आप में ही कोई बहुत ऊंचा विज्ञान नहीं है, उसमें बहुत कमियां हैं, यहां तक कि वो साइंटिफिक नहीं है। क्लिनिकल ट्रायल में क्या होता है, ये मान लिया जाता है कि one size is good for all, fit fits all. हम कुछ सौ लोग या अधिक से अधिक हजार लोगों का एक ग्रुप बनाते हैं, उसमें भी हम छांटते हैं, बहुत सारे इंक्लूजन एंड एक्सक्लूजन क्राइटेरिया होते हैं, तब हम एक आर्टिफिशियल ग्रुप क्रिएट करते हैं और हम ये मान लेते हैं कि ये सौ हजार लोगों का ग्रुप जो है ये पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है। जितने भी वेरिएबल्स होते हैं मानव के, जैसे कि उनका living standard, life style, dietary habits, उनका जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन, उनका एनवायरनमेंट, सोशल और इकोनॉमिक स्टेटस, उनकी मान्यताएं, सबको भुला दिया जाता है बहुत ही कन्वीनियंस के साथ में। और जो ट्रायल के रिजल्ट उन छोटे से ग्रुप में आते हैं उसको पूरी मानव जाति पे थोप दिया जाता है विज्ञान के नाम पर कि बहुत बड़ा विज्ञान है, फिर चाहे कुछ भी हो। तो Modern मेडिसिन ने अब बहुत रिसेंटली ये रियलाइज किया, जो कि Ayurveda का प्रिंसिपल है, कि ये जनरलाइजेशन ठीक नहीं है, एवरी इंडिविजुअल अलग है और हर इंडिविजुअल की दवा भी अलग होगी एक एक ही बीमारी के लिए। ये तो Modern मेडिसिन का, Modern मेडिसिन ने स्वीकार कर लिया, जो कि Ayurveda का ही प्रिंसिपल। यूएस एफडीए उन्होंने कहा, और इस बात को उन्होंने नाम दे दिया प्रिसीजन मेडिसिन, Ayurveda के सिद्धांत को प्रिसीजन मेडिसिन कह दिया। तो उन्होंने कहा कि जितने भी अभी तक के मॉडल, Modern ट्रीटमेंट हुए हैं वो एक एवरेज पेशेंट के लिए डिजाइन किए गए थे, जो कि अच्छी बात नहीं है, वो कुछ ही लोगों में काम करते हैं। तो हमें प्रिसीजन मेडिसिन की जरूरत है, पर्सनलाइज मेडिसिन की जरूरत है। ये उन्होंने स्वीकार किया। बराक ओबामा जी ने करीब 215 मिलियन डॉलर का एक बजट एलोकेट किया रिसर्चर्स को कि एक कोहोर्ट बनाया जाए करीब एक मिलियन अमेरिकन्स का, उनकी जेनेटिक सैम्पलिंग की जाए, बायोलॉजिकल सैम्पल्स किए जाएं, उनकी डाइट इंफॉर्मेशन, उनकी लाइफस्टाइल इंफॉर्मेशन, उनके एनवायरनमेंट की इंफॉर्मेशन लेके ये पता लगाया जाए कि कितने तरह के ग्रुप होते हैं, कितने तरीके के अलग अलग मानव होते हैं। Modern मेडिसिन ने Ayurveda को स्वीकार तो कर लिया, लेकिन बहुत ही चोरी छुपे, in a clandestine manner, in a different name, और अब जो नाम दिया है वो है प्रिसीजन मेडिसिन। आप जानते हैं रियल प्रिसीजन मेडिसिन जो है वो Ayurveda है, रियल होलिस्टिक मेडिसिन जो है वो Ayurveda है। ये जो त्रिदोष वात पित्त कफ सिद्धांत है हमारा, ये रियल होलिस्टिक वेरिएबल्स हैं जिसके पीछे अभी Modern मेडिसिन अलग तरीके से कोशिश कर रहा है। त्रिदोष प्रकृति जो है ये रियल होलिस्टिक ग्रुप्स हैं जो सामने आएंगे अभी। त्रिदोष बैलेंस को बनाए रखना ही स्वास्थ्य है, होलिस्टिक हेल्थ है ये। त्रिदोष इम्बैलेंस ही रोग है from holistic point of view. त्रिदोष इम्बैलेंस का डायग्नोसिस ही बड़े से बड़ा डायग्नोसिस है, और त्रिदोष बैलेंस को दोबारा से पुनर्स्थापित कर देना ही बड़े से बड़ा होलिस्टिक ट्रीटमेंट है। और ये काम Ayurveda फिजिशियन बहुत आसानी से कर सकता है, जिसके लिए Modern मेडिसिन ने बहुत तूफान उठाया हुआ है। वो कहते हैं इस बात के लिए तो बहुत सारे फिजिक्स के लोग चाहिए, केमिस्ट्री के चाहिए, मैथमेटिक्स के चाहिए, स्टैटिस्टिक्स के लोग चाहिए, तब जाके हम ये सब कर पाएंगे। जीनोम स्टडीज से ये सिद्ध हो गया है कि Ayurveda प्रकृति होती है और Ayurveda बड़ी से बड़ी प्रिसीजन मेडिसिन और क्लिनिकल ट्रायल मेडिसिन जो है, Modern मेडिसिन ने रियलाइज कर लिया कि केवल सेफ्टी और एफिकेसी मालूम करने से कुछ नहीं होगा, ये भी मालूम करना पड़ेगा कि किस रोगी में, किसके अंदर ये सबसे ज़्यादा, हमारे माइक्रोबियम से भी ये रिलेशन सामने आ चुका है प्रकृति का, ह्यूमन प्रकृति। आज प्रिसीजन मेडिसिन में ये पता लगाया जा रहा है, बहुत सारे पेशेंट को ग्रुप किया जा रहा है on the basis of biomarker, clinical feature, demographics, disease subtype, family history, genomic, environment, health history, so many things. ये सब जान के फिर उनका पता लगाया जाएगा। यही तो Ayurveda प्रिंसिपल है। बड़ा सा बड़ा, बड़े से बड़ा प्रिसीजन मेडिसिन ये नहीं है। यही तो है कि Ayurveda के एक फिजिशियन के सामने एक एक रोगी आता है, वो उसका सारा इलाज करता है, उसकी प्रकृति चेक करता है, उसका कॉन्स्टिट्यूशन चेक करता है, उसका सारा दशविध परीक्षण करके फिर उसके लिए स्पेसिफिक दवाई बनाता है। यही तो है बड़ी से बड़ी प्रिसीजन मेडिसिन। तो मित्रों, मैंने आपको चार मेजर ब्रेक थ्रूज बताए थे Modern मेडिसिन के अंदर, germ theory, vaccines, antibiotics and clinical trials. ये सब बदल चुके हैं और ये धीरे धीरे Ayurveda प्रिंसिपल्स की तरफ चले गए हैं। इसके बावजूद भी हमारी मुख्य चिकित्सा पद्धति आज भी Allopathy बनी हुई है और इसका परिणाम क्या हुआ है?
Indiscriminate use of allopathic medicine, चाहे वो एंटीबायोटिक्स हो, चाहे वो और दुनिया भर की दवाइयाँ हो, ब्लड प्रेशर की गोलियाँ, कोलेस्ट्रॉल की, खून पतला करने की, शुगर की दवाइयाँ, विटामिन, थायराइड की दवाइयाँ, इनडिस्क्रिमिनेट यूज मानव जाति में किया गया, जिसकी वजह से पब्लिक हेल्थ कैटास्ट्रॉफ हो गया। ये उठता है, will it ever be possible for modern medicine to give real health to the mankind? इस बारे में विचार करिए आप भी। मैं आपसे अभी विदा लेता हूं, इस वीडियो को यहाँ ख़त्म करते हैं, फिर दोबारा आपके सामने आऊँगा, तब तक आप भी विचार करिए इसके ऊपर। धन्यवाद।